नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे question number three and question number four. तो क्वेश्चन नंबर थ्री ले लेते हैं। इसके अंदर हमें क्या दिया गया है, A D and B C are equal perpendiculars. अब यहाँ पर देखिए, ये जो ए डी है और ये जो बी सी है ये परपेंडिकुलर हैं। देखिए यहाँ पर ये जो एंगल दिया गया है ये 90 डिग्री का दिया गया है, यहाँ पर और यहाँ पर। ए बी के परपेंडिकुलर हैं बी सी भी और ए डी भी। अब हमें क्या बताना है कि जो सी डी है वो बाइसेक्ट करती है ए बी को, ये हमें बताना है। यानी कि ये जो सी डी है ये इस ए बी लाइन को इस पॉइंट ओ पर बाइसेक्ट कर रही है, तो ये हमें यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर देखिए जो एंगल, अगर हम ये देखें ए ओ डी, ये वाला एंगल देखें ए ओ डी, और ये देखें एंगल बी ओ सी ये वाला, तो ये बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम लिखें जो एंगल ए ओ डी है वो एंगल बी ओ सी के बराबर होना चाहिए। क्यों? यहाँ पर ये क्या है, वर्टिकल अपोजिट एंगल है, तो इसलिए बराबर होने चाहिए। इसी तरह से अगर हम ट्रायंगल लें ए ओ डी, ए ओ डी के अंदर और दूसरी ट्रायंगल लें B O C, B O C यानी कि ये नीचे वाली ट्रायंगल ले ली हमने और बी ओ सी ये बड़े वाली ट्रायंगल ले ली ऊपर वाली। तो इन दोनों से अगर हम देखें, अगर इनमें दोनों में कन्ग्रुएंस प्रूव करें तो वो कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर जैसे हमने एक एंगल तो यही प्रूव कर दिया इन दोनों के अंदर बराबर है, इसी तरह से जो एंगल हमारे पास डी ओ ए है वो एंगल ओ बी सी के बराबर है, यानी कि ये वाला जो एंगल है और ये वाला एंगल है दोनों 90 डिग्री के हैं। क्यों बराबर हैं? क्योंकि दोनों ही 90 डिग्री के हैं। और यहाँ पर जो ए डी है वो बी सी के इक्वल है। यहाँ पर देखिए मार्क दिया गया है, दोनों बराबर हैं, तो यहाँ पर ए डी जो है वो बी सी के बराबर है। यानी कि हमें क्या मिला, एंगल, एंगल और साइड क्राइटेरिया से, तो कौन सा एंगल, एंगल और साइड क्राइटेरिया से ये दोनों ही ट्रायंगल कन्ग्रुएंस प्रूव हो जाती हैं। यानी कि जो ट्रायंगल ए ओ डी है वो कन्ग्रुएंट है ट्रायंगल बी ओ सी के, यानी कि बाकी की इसकी सारी साइड भी बराबर होनी चाहिए। इसका मतलब जो ओ ए है वो ओ बी के बराबर होना चाहिए, तो ओ ए जो है वो भी ओ बी के बराबर होगी, क्योंकि जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट है इन दोनों के अब ट्रायंगल के इक्वल होने चाहिए। अब मान लीजिए ओ जो है, अब यहाँ पर ये दोनों बराबर हैं तो ओ क्या हो गया, मिड पॉइंट हो गया इस लाइन ए बी का। अब ए बी का ये ओ जो है मिड पॉइंट हो गया, तो इसका मतलब क्या है, सी डी जो है इसको बाइसेक्ट करती है। बाइसेक्ट का मतलब इसको आधे आधे में बांटती है, आधा ऊपर आधा नीचे। क्यों? क्योंकि ए ओ हमने निकाला ओ बी के बराबर, यानी कि आधा नीचे और आधा ऊपर है, तो इसको सी डी लाइन जो है आधो आध जो है इसको काट रही है, तो इसका मतलब ये हम यहाँ पर इस तरह से प्रूव कर सकते हैं। तो ये तो थर्ड क्वेश्चन हो गया। चलिए फोर्थ क्वेश्चन ले लेते हैं।
फोर्थ क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, L and M are two parallel line. अब यहाँ पर देखिए ये जो एल वाली और ये एम वाली लाइन जो है दो पैरेलल लाइन दी गई हैं, intersected by another pair of parallel line P Q. ये पी और ये क्यू, ये दूसरी दो पैरेलल लाइन है जो इनको कट कर रही हैं एल और एम को। हमें बताना है जो ट्रायंगल ए बी सी है ट्रायंगल सी डी ए के कनगुरेंट है, यानी कि जो ए बी सी ये वाली ट्रायंगल है और सी डी ए ये वाली ट्रायंगल है, यानी कि ये फर्स्ट ट्रायंगल मान लीजिए, सेकंड ट्रायंगल मान लीजिए, ये दोनों हमें कनगुरेंस में प्रूव करनी है। अब यहाँ पर देखिए जो ए बी सी डी है, ए बी सी डी वो क्या है, एक पैरेललोग्राम यहाँ पर बनाती है। यहाँ पर देखिए ए बी डी, ये सी डी कह लीजिए, डी सी कह लीजिए, इसके बिल्कुल पैरेलल है, और जो बी सी है और ए डी है ये पैरेलल है, ये बराबर है, क्योंकि दो पैरेलल लाइन और ये दो पैरेलल लाइन इसको कट कर रही हैं, पैरेललोग्राम है। तो यहाँ पर ए बी जो है सी डी के बराबर आप लिख सकते हैं, बी सी जो है ए डी के बराबर लिख सकते हैं, ऐसे हम लिख सकते हैं जैसे हमने यहाँ पर देखा। अब यहाँ पर ट्रायंगल ले लेते हैं, एक तो ट्रायंगल ले लेते हैं ए बी सी और एक ट्रायंगल ले लेते हैं सी डी ए, यानी कि ए बी सी और सी डी ए, ये दोनों ट्रायंगल हम ले लेते हैं। अब यहाँ पर A B equal to C D है, B C equal to A D है, दो चीज़ें तो हमने प्रूव कर ली। और यहाँ पर ए सी जो है वो भी तो कॉमन है, A C equal to A C, ये क्यों है, ये कॉमन है, तो ये हमें कॉमन दी गई है, दोनों के बीच में कॉमन हमने ले ली। अब यहाँ पर साइड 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 क्राइटेरिया से एक साइड ये हो गई, एक साइड ये और एक साइड ये, इन तीनों साइड साइड क्राइटेरिया से जो ट्रायंगल सिंपल ए बी सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाती है ट्रायंगल सी डी ए के। तो यही तो हमें प्रूव करना था। तो इस तरह से हम इन दोनों क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।